जयपुर पैरा टीचर्स की अगर बात की जाए तो पैरा टीचर को निर्वस्त्र कर मारपीट करने का एक मामला सामने आया। निर्वस्त्र कर दिया गया, एक पैरा टीचर को निर्वस्त्र कर दिया गया और उसके बाद उसके साथ मारपीट की गई। राज्य मानवाधिकार आयोग ने घटना का संज्ञान लिया। आयोग अध्यक्ष जस्टिस GK व्यास ने जैसलमेर SP को जरूरी दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं। पैरा टीचर से मारपीट का ये वीडियो सोशल मीडिया पर जो वायरल हुआ था उसको हटवाए जाने के आदेश जारी किए गए हैं ताकि पीड़ित को अपमानित होने से राहत मिल सके। अब तक की जो कार्रवाई की गई तो तथ्यात्मक रिपोर्ट 45 दिन में आयोग में भेजने के लिए आदेश है। बता दें कि जरूरी दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, रिपोर्ट तैयार करने के आदेश और महज 15 दिन में आयोग में रिपोर्ट भेजने के आदेश जारी हो चुके हैं। एक बार फिर से बता दें कि 15 दिन में रिपोर्ट जो है आयोग तक पहुंचानी होगी। पूरी तथ्यात्मक रिपोर्ट तैयार किए जाने के आदेश जारी किए गए, 15 दिन में आयोग में भेजने की आदेश जारी हो चुके हैं। विष्णु हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। विष्णु, पूरा मामला क्या है ये भी बताएं और कैसे आगे कार्रवाई को, किन किन एंगल से इस कार्रवाई को अमल में लाया जाएगा।
आपको बता दूं कि 3 दिन पहले पैरा टीचर अपने महिला परिचित से मिलने आया था तो लोगों ने उनको पकड़ लिया और उसके बाद उनके साथ मारपीट की और बर्बरतापूर्वक के मारपीट की गई। उसमें उनके बाल काटे गए और उनके जो गाड़ी है उसमें भी तोड़फोड़ की। और उसके बाद जो आयोग ने जब ये खबरें प्रकाशित हुई तो उसके बाद संज्ञान लिया और आयोग ने निर्देश दिए, जैसलमेर एसपी को नोटिस जारी कर कहा है कि 15 दिन में रिपोर्ट भेजाए। साथ ही जैसलमेर एसपी से कहा है कि जो सोशल मीडिया पर जो वायरल हो रहा है वीडियो उसको तुरंत हटवाया जाए, क्योंकि उससे जो ज्यादा अपमानित महसूस किया जा रहा है उसको, क्योंकि एक बार वीडियो वायरल हुआ है।
विष्णु पैरा टीचर्स की तरफ से जो पैरा टीचर है जिसके साथ ये सब कुछ हुआ, उसने अपने बयान जो कलमबद्ध करवा दिए हैं, क्या किसी की पहचान हुई है कि किसने ये सब किया उसके साथ?
गगन, जैसा कि अभी सभी जगह पता चल चुका है कि 2 आरोपियों को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है, लेकिन आयोग अध्यक्ष जस्टिस GK व्यास ने पूरे इस मामले में 15 दिन में रिपोर्ट मांगी है। जी।
जी ठीक है विष्णु, बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल तक की जानकारी के लिए। कोई भी अपडेट होगा हमारे तक जरूर पहुंचाइएगा।